न्यू रिक्रूटमेंट के बारे में बात करने वाले हैं, जो Intelligent Bureau की ओर से, आईबी की ओर से, Ministry of Home Affair Government of India की ओर से आपका 2024 के लिए आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया, group B and group C की पोस्ट के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया। उसी बेसिस पे आपका टोटल नंबर ऑफ पोस्ट, आपका नंबर ऑफ वैकेंसी आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया। जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस बेसिस पे आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपका यहाँ पे 660 पोस्ट आपका आउट किया गया। उसी बेसिस पे आप देख सकते हैं कि आपका सिविल वर्क के लिए और यहाँ पे आपका नंबर ऑफ पोस्ट आपका प्रिंटिंग ऑपरेटर के लिए भी रिक्रूटमेंट आउट किया गया। जिस बेसिस पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे आपका दिया गया है यूनिफॉर्म अलाउंसेस आपको दिया गया है, एलटीसी पैकेज आपका दिया गया है और यहाँ पे आपका वैकेंसी आपका और वेरियस आपका पोस्ट आपका उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे सैलरी आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। 81,000 पर मंथ आपको यहाँ पे दिया जाएगा। इस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे आपका यहाँ पे आपका न्यू दिल्ली की ओर से आपका Ministry of Home Affair Intelligent Bureau की ओर से आपका अपडेट प्रोवाइड किया गया है। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे पे स्केल, यहाँ पे असिस्टेंट सेंट्रल, यहाँ पे आपका इंटेलिजेंट ऑफिसर के लिए आपका रिक्रूटमेंट आउट किया गया है। ये यहाँ पे आपका देख सकते हैं 80 पोस्ट आपका आउट किया गया है। उसी प्रकार से आपका यहाँ पे general central service group B के लिए आपका रिलीज किया गया है। उस बेसिस पे आपका यहाँ पे 47,600 से लेकर आपका 1,41,100 तक आपको पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे आपका कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस बेसिस पे आप यहाँ से देख सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आप general central service group B के लिए पोस्ट अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे सिंपली ग्रेजुएशन पास आउट होना चाहिए। फिर यहाँ पे 2 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए सिक्योरिटी या इंटेलिजेंस इन वर्कर का वर्क का, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज यहाँ पे आपका कंपलसरी है। यहाँ पे आपका जूनियर यहाँ पे इंटेलिजेंट ऑफिसर के लिए अप्लाई करते हैं तो 120 पोस्ट आपका रिलीज किया गया है। उसी बेसिस पे आपका यहाँ पे education qualification 5 year service आपका यहाँ पे ग्रेड आपका 25,500 से लेकर 81,000 तक आपका पे स्केल प्रोवाइड किया जाएगा। सिंपली यहाँ पे आप ग्रेजुएट पास आउट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर इंटेलिजेंट ऑफिसर के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको यहाँ पे office of central police organisation, state police organisation में आपको वर्क करनी होगी। आपको यहाँ पे 21,700 से लेकर आपका 69,100 तक आपका पे स्केल यहाँ पे दिया जाएगा पर मंथ। उस बेसिस पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका यहाँ पे 100 पोस्ट आपका आउट किया गया है। उस बेसिस पे आपका यहाँ पे एक्सपीरियंस इंटेलिजेंस ही वर्क है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैट्रिकुलेशन यहाँ पे सिंपली यहाँ पे होना चाहिए।
इस बेसिस पे आपका यहाँ पे कैटेगरी वाइज आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। जो भी कैंडिडेट जिस कैटेगरी के बेसिस पे आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उस बेसिस पे आप यहाँ से चेकआउट करके आपको सिंपली ये फॉर्म को आप फिलअप करके नेम, एड्रेस, आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और फिर date of entry into service आपका है तो एक सर्विसमैन कैंडिडेट के लिए, फिर यहाँ पे डेट यहाँ पे सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट रूल के हिसाब से आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, उस बेसिस पे आप यहाँ से फॉर्म फिलअप करके आप इस फॉर्म को अप्लाई करके एक सूटेबल गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकते हैं और Intelligent Bureau में आप वर्क कर सकते हैं। इस बेसिस पे आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे 2024 के लिए आपका न्यू अपडेट प्रोवाइड किया गया है। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और भी वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, thank you.